नमस्कार दोस्तों, PathFinder में आप सभी का स्वागत है। medieval indian history के इस lecture सीरीज़ में आज हम कंटिन्यू करेंगे दक्षिण भारत के साम्राज्य, खास करके चोल साम्राज्य की चर्चा करने से। तो देखिए, पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको उत्तर भारत की स्थिति बता दी थी कि आ, किस तरह से इन, इंडिया में, नॉर्थ इंडिया की जो पॉलिटी है वो काफ़ी फ्रैगमेंटेड हो गई थी। प्रतिहार वंश, पाल डायनेस्टी, राष्ट्रकूट, इन सब के बारे में हमने पढ़ लिया था। राजपूत किंगडम्स के बारे में हमने पढ़ लिया था। तो वहाँ पर मैंने आपको स्टोरी बता दी थी ऑलमोस्ट इलेवेंथ सेंचुरी तक की बिगिनिंग की, यानी कि ईयर वन थाउजेंड के आसपास हम हैं। तो नॉर्थ इंडिया की स्टोरी हम अगले lecture में कंटिन्यू करेंगे with the invasion of Mohammad Ghazni and then Ghori. लेकिन दक्षिण भारत में क्या हो रहा था, तो यही सब जब राष्ट्रकूट, पाल, प्रतिहार ये सब उत्तर में थे, तब उसी समय दक्षिण में भी कई साम्राज्य पनप रहे थे, जिनमें सबसे बड़ा साम्राज्य पनप नहीं रहे थे, वेल फल फूल रहे थे, उनमें सबसे बड़ा साम्राज्य था चोल साम्राज्य। तो चोल साम्राज्य किस तरह से उसमें इंपॉर्टेंट राजा हुए, उनके क्या अचीवमेंट्स हैं, वही आज हम पढ़ने जाएंगे। आगे बढ़े उससे पहले बता दूं कि आप इस टेलीग्राम चैनल से मेरे लेक्चर्स के अपडेट्स और इस lecture का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पिछले lecture के पीडीएफ सारे medieval history के मैंने अपलोड कर दिए हैं टेलीग्राम चैनल पर, वहां से आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप पर आप मुझे फॉलो ज़रूर कीजिए ताकि मेरे जितने भी ओपन हाउस सेशन जो अब फरवरी में आने वाले हैं, जिनमें हम ऑडियो चैट करेंगे, उन सभी के आपको लिंक मिल जाएंगे। Will be having an audio discussion each night at ten P M. साथ ही साथ जितने भी मेरे स्पेशल क्लासेस हैं उनकी भी आपको अपडेट्स मिल जाएंगी। इस lecture सीरीज़ में थोड़ा सा विलंब हो गया because of some health reasons that I had, and I think you can figure it out कि अभी भी दिक्कत चली रही है आवाज़ से। तो देखिए, आज इकतीस जनवरी रात तक एक स्पेशल ऑफर चल रहा है Unacademy के कोर्सेज पर, जिसमें आपको महिपाल कोड का इस्तेमाल करने पर ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। आमतौर पर टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है, लेकिन इस बार ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। तो आपको हमारा जो वन ईयर का कोर्स है जीएस का, you will get it only for forty one thousand six hundred rupees. Normally ये फिफ्टी थाउजेंड प्लस का होता है, तो इसमें अभी एक बहुत अच्छा ऑफर है, इसका उपयोग कीजिए। नीचे पहले कमेंट में, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स आपको मिल जाएंगे। कोई दिक्कत है तो इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। Unacademy के कोर्स का फ़ायदा यह है कि आप देश के बेस्ट फैकल्टीज से लाइव पढ़ सकते हैं। तो सब्जेक्ट्स को लाइव पढ़ने का फ़ायदा ये है कि आपके डाउट्स भी वहीं के वहीं रिजॉल्व हो जाते हैं। तो ये सारे सब्सक्रिप्शन आपको यहाँ पर दिख रहे हैं स्क्रीन पर, six month, two years, three years, सारे सब्सक्रिप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। यूजुअली टेन परसेंट डिस्काउंट होता है कोड का इस्तेमाल करने पर, लेकिन आज यानी कि इकतीस जनवरी की रात तक ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट रहेगा। ऑप्शनल के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं और हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, तो दो फरवरी से स्टार्ट होने वाले नए बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी समस्या है तो इस नंबर पर कॉल कर लीजिए, और कहीं पर भी अनलॉक कोड मांगा जाता है, you can use this code to unlock any kind of content on Unacademy app. तो देखिए, मध्य भारत में और दक्षिण भारत में एक डायनेस्टी थी जिसके बारे में मैंने जिक्र किया था फर्स्ट lecture में, कालाचूरीज ऑफ माहिष्मती।
तो कालाचूरी डायनेस्टी जो है ये मध्य भारत में रूल किया करती थी। तो इसका जो कैपिटल था that was Mahishmati. ये वो महिष्मती है जो आज महेश्वर नाम की जगह है मध्य प्रदेश में, उसके पास में स्थित है। तो ये प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात के एरियाज में रूल करती थी सिक्स सेवन्थ सेंचुरी में। मैंने इसका जिक्र किया था फर्स्ट lecture में, उसके बाद से कुछ कमेंट्स मैंने देखे थे कालाचूरीज के बारे में पूछते हुए। तो ये सेंट्रल इंडिया में रूल करने वाली एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी थी in the early part of medieval history. ठीक है, तो कालाचूरीज के अंदर तीन ब्रांचेस थी, Kalachuris of Tripuri, Kalachuris of Kalyani and Kalachuris of Ratnapura. तो इनके टाइम थोड़े से अलग अलग हैं, तीनों एक ही मेन ब्रांच से निकली हुई है, लेकिन अलग अलग किंगडम्स इन्होंने रूल किया था। जैसे कि आपने देखा होगा कि दक्षिण में भी चालुक्य अलग अलग थे, उसी प्रकार से ये भी तीन ब्रांचेस थी। तो ये त्रिपुरी वो वाला एरिया जो आज के जबलपुर के पास में स्थित है। ठीक है, आज का जो प्रेजेंट डे जबलपुर है मध्य प्रदेश में, उसके पास का एरिया है। कल्याणी, रत्नपुरा ये छत्तीसगढ़ में है, ये, आ, ये कल्याणी जो है दिस इज नॉर्थ कर्नाटका. तो इस रीजन, इस रीजन में आपको ये डायनेस्टीज देखने को मिलेंगी। कालाचूरीज ऑफ कल्याणी के समय में ही कर्नाटका का फेमस लिंगायत सेक्ट उत्पन्न होता है। लिंगायत एक अलग सेक्ट के रूप में डेवलप होते हैं during the twelfth century under the rule of Kalachuris of Kalyani. Seven to thirteen century में कालाचूरीज ऑफ त्रिपुरी जो है ये बहुत बड़ा एरिया रूल करते हैं। छेदी महाजनपद जो एंशिएंट टाइम पीरियड में था यहाँ पर, उस एरिया को रफली ये रूल करते हैं। तो पहले छेदी महाजनपद हुआ करता था, इसको, इस एरिया को रूल करने वाली डायनेस्टी थी Kalachuris of Tripuri medieval India में। तो पहले तो ये राष्ट्रकूट के फ्यूडेटरीज थे, उन्हीं के अधीन थे, लेकिन धीरे धीरे क्या होता है कि ये अपनी अलीजियंस गुर्जर प्रतिहार्स की तरफ शिफ्ट कर लेते हैं, क्योंकि आपने देखा था कि गुर्जर प्रतिहार ज़्यादा लड़ाइयाँ जीतते हैं तो अल्टीमेटली ये ज़्यादा पावरफुल हो जाते हैं। So their alliance also shifts, तो Kalachuris become feudatories of Gurjara Pratihara. लेकिन दसवीं शताब्दी के मध्य में कालाचूरी राजा युवराज देव प्रथम के अधीन ये इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। ना तो अब ये गुर्जर प्रतिहार के फ्यूडेटरीज हैं, ना राष्ट्रकूट के, ये पूरी तरह से इंडिपेंडेंट हो गए क्योंकि दोनों राष्ट्रकूट और प्रतिहार डिक्लाइन होना स्टार्ट हो जाते हैं। अब देखिए, ये जो इनका कैपिटल है त्रिपुरी, ये आज के समय में जबलपुर के पास में स्थित है। मॉडर्न हिस्ट्री में मैंने आपको बताया था कि त्रिपुरी में कांग्रेस का सेशन भी हुआ था, कमेंट करके बताना कौन सा सेशन था और उसमें कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे। ठीक है, तो इसको कर्ण बेल के नाम से भी जाना जाता है त्रिपुरी को। और इलेवेंथ सेंचुरी ईरानियन स्कॉलर अल बरूनी ने इस जगह को त्योरी नाम से मेंशन किया है। तो आज के समय में तेवर नाम का जो शहर है जो जबलपुर के पास में ही है, प्रोबेबली ये वही त्योरी है जिसको आज तेवर के नाम से जाना जाता है। कालाचूरी राजाओं का एक फेमस जो टेम्पल कंस्ट्रक्शन है वो आपको देखने को मिलता है अमरकंटक में। तो अमरकंटक इसीलिए फेमस है क्योंकि यहाँ से एक फेमस नदी का उद्गम होता है। ये भी आप लोग मुझे कमेंट में बताएंगे कि कौन सी वो नदी है जिसका उद्गम अमरकंटक से है। तो यहाँ पर एक मंदिर बना हुआ है, कर्ण मंदिर। ये बनाया था कालाचूरी राजा लक्ष्मी कर्ण ने। तो ये वो मंदिर का फोटोग्राफ आपको दिख रहा है। अब इसी के साथ हम आ जाते हैं दक्षिण भारत के कुछ इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज पर।
देखिए मिडीवल इंडिया में चालुक्य जिनकी बात चर्चा हम पहले ही कर चुके हैं, तो चालुक्यज ऑफ वेंगी ये यहाँ पर आंध्र प्रदेश वाला रीजन रूल कर रहे थे। उसके बाद आज का नॉर्दर्न तमिलनाडु वाला जो पार्ट है इसमें रूल करते थे पल्लव। तो पल्लव्स का कैपिटल था Kanchipuram, which is situated near present day Chennai. तो आज का जो चेन्नई शहर है लगभग उत्तरी तमिलनाडु वाला जो एरिया है ये पल्लव्स का एरिया था। फिर उसके बाद दक्षिण तमिलनाडु पांड्य राजाओं का इंपॉर्टेंट एरिया हुआ करता था। तो ये तीन बड़े बड़े पावर्स थे। अभी अर्ली मिडीवल इंडिया की हम बात कर रहे हैं साउथ इंडिया में, तो वहाँ पर पांड्य, पल्लव और वेंगी ये तीन डायनेस्टी हैं। लेकिन एक डायनेस्टी थी चोल डायनेस्टी जो 300 बीसी से वहाँ पर मौजूद है। इसके हमें रिकॉर्ड्स मिलते हैं 300 बीसी से। तो इसे 1000 साल हो चुके हैं, लेकिन अब ये पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। पिछले 600 सालों से इसका कोई पावर नहीं है। So it was there till 300 AD, लेकिन उसके बाद इसका पावर डिक्लाइन हो जाता है। तो इसके राजा मोस्ट प्रोबेबली फ्यूडेटरीज बन जाते हैं। देखो कहीं पर भी यही हो रहा है, उत्तर भारत हो या दक्षिण भारत, जो कमज़ोर होता है वो बड़े पावर के अधीन आ जाता है। तो चोल साम्राज्य किसी ना किसी रूप में था, लेकिन साम्राज्य नहीं था। The Chola kings were there but they had become feudatories of Pandyas और पल्लवास। ठीक है, तो पल्लवा और पांड्य ये दो इंपॉर्टेंट पावर हैं, और बीच में छोटा सा एरिया यहाँ पर cholas का आपको देखने को मिलेगा। तो ये स्थिति थी till the time ninth century आ जाता है। Okay, by the way Pallava राजाओं ने कांचीपुरम में बहुत सारे मंदिर बनवाए, जिनमें सबसे फेमस है कैलाशनाथ टेम्पल ऑफ कांचीपुरम, जो पल्लव राजाओं के द्वारा 700 एडी के आसपास बनाया गया है। अब आते हैं चोल डायनेस्टी पे। तो देखो chol vansh को फिर से स्थापित करने का श्रेय दिया जाता है राजा विजयालय को। ये नाम काफी इंपॉर्टेंट है, इसको हाईलाइट कर लेना। विजयालय इज द फाउंडर और the person who reforms the Chola empire. ये इसको फिर से इंपॉर्टेंट बनाते हैं, बड़ा बनाते हैं। तो चोल जिनका कोर एरिया कौन सा है, कावेरी नदी का जो डेल्टा वाला रीजन है, तो ये कावेरी नदी बह रही है, इसी के डेल्टा एरिया में यहाँ पर तंजावुर या आज के समय का तांजोर नाम का शहर है, तो इसी तंजावुर का एरिया इनका कोर एरिया है। और पांड्या डायनेस्टी जो है वो मदुरई से रूल करती है, थोड़ा सा और साउथ तमिलनाडु में आप आ जाएं तो ये इनका कोर एरिया है। तो विजयालय जो है ये पल्लव्स के फ्यूडेटरी थे। तो पल्लव यहाँ पर नॉर्दर्न तमिलनाडु में है, कांचीपुरम से वो रूल कर रहे हैं। तो पल्लव्स के ये फ्यूडेटरी हुआ करते थे, लेकिन विजयालय अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित करके एक अपना इंडिपेंडेंट रूल स्थापित करते हैं फिर से। तो chol vansh पहले भी मौजूद था, लेकिन 600 सालों से वो इंडिपेंडेंट नहीं था। अब फिर से वो इंडिपेंडेंट हो जाता है 850 में। दे कैप्चर तांजोर एंड और तंजावुर और इसको अपना कैपिटल बना लेते हैं। तो नाइन्थ सेंचुरी के अंत तक, नौवीं सदी खत्म होते होते, यानी कि 899 900 आते आते चोल राजा जो हैं ये पल्लव्स को हरा चुके हैं और पांड्य को काफ़ी कमज़ोर कर चुके हैं। तो दोनों तरफ लड़ाई लड़ रहे हैं, नॉर्थ में भी लड़ रहे हैं, साउथ में भी लड़ रहे हैं, और दोनों तरफ लड़ते लड़ते अपना साम्राज्य ये बढ़ा रहे हैं। और इन्होंने पल्लव्स को तो पूरी तरह हरा दिया है, कांचीपुरम को अपने कंट्रोल में ले लिया है। ज़्यादातर तमिलनाडु का आज का जो एरिया है, जिसको हिस्टोरिकली तोंडमंडला कहा जाता था, ये इनके कंट्रोल में आ चुका है। ठीक है, तो तमिल स्पीकिंग टेरिटरी इनके कंट्रोल में अब आ गई है। तो 100 साल का ये इनका सफ़र है 850 से 950 का, जिसमें ये धीरे धीरे बढ़त हासिल करते हैं। लेकिन 948-49 में इन्हें एक बहुत बड़ा झटका लगता है, बैटल ऑफ तक्कोलम। तो बैटल ऑफ तक्कोलम में क्या होता है कि अब उत्तरी दिशा से राष्ट्रकूट्स यहाँ पर आकर उनको हरा देते हैं। तो राष्ट्रकूट एम्पायर काफ़ी पावरफुल था, कमज़ोर हो गया है, लेकिन अभी भी इतना कमज़ोर नहीं हुआ है। तो राष्ट्रकूट जो है ये इनको हरा देते हैं। तो राष्ट्रकूट राजा कृष्णा द थर्ड ये चोला किंग को हराते हैं और चोल एम्पायर के नॉर्दर्न एरिया को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं। चोल राजा राजादित्य इस लड़ाई में मारे जाते हैं और राजादित्य के बारे में एक खास बात बताई जाती है कि इनकी माता एक चेरा प्रिंसेस थी। चेरा यानी कि तमिलनाडु नहीं बल्कि केरला वाले एरिया में रूल करने वाली डायनेस्टी। तो चेरा डायनेस्टी की एक प्रिंसेस की शादी चोल में हुई थी। इसका मतलब है कि चोल मैट्रिमोनियल अलायंसेस में बिलीव करते थे, शादी के माध्यम से अपने आप को ताकतवर करने की इन्होंने कोशिश करी। सभी राजा करते थे, ये भी करते थे। So it shows the matrimonial alliances between Cholas and Cheras. तो इन्हीं में से एक चेरा प्रिंसेस का जो बेटा था Rajaditya, who was suppose to be the next king, इनकी यहाँ पर लड़ाई में डेथ हो जाती है। ये एक बहुत बड़ा सेटबैक था बैटल ऑफ तक्कोलम। और इस लड़ाई के बाद राष्ट्रकूट रामेश्वरम तक पहुंच गए, पूरा तंजावुर क्रॉस करते हुए दक्षिण में यहाँ पर यहाँ पर स्थित है रामेश्वरम। तो रामेश्वरम तक राष्ट्रकूट आर्मीज पहुंच जाती हैं और चेराज और पांड्याज दोनों को हराते हुए, दोनों से पैसा लेते हुए, उन्हें अपना वसाल बनाते हुए, उन्हें अपने अधीन करते हुए वापस चली जाती हैं। इस बैटल के बाद चोल फिर से खत्म होने के कगार पर आ गए थे। तो 100 साल तक उन्होंने बढ़त हासिल करी, लेकिन एक ही झटके में बैटल ऑफ तक्कोलम में सब कुछ खो दिया। लेकिन सब कुछ नहीं खोया, क्योंकि एक महान राजा 985 में गद्दी पर बैठता है और इनका नाम है राजराजा चोल। तो राजराजा चोल या राजराजा फर्स्ट इन्हें कहा जाता है क्योंकि इस नाम के ये पहले राजा हैं। तो राजराजा चोल चोल एम्पायर को बड़े स्तर पर स्थापित करते हैं। So he is the true founder and he is the most important king of the Chola dynasty. तो राजराजा और इनके बेटे राजेंद्र चोल के अगले जो ये 60 साल रहने वाले हैं, ये चोल डायनेस्टी का गोल्डन पीरियड है। तो लगभग 30 साल का इनका राज होगा और 30 साल का इनके बेटे का राज होगा 944 तक। तो ये जो 50 साल है ना, 985 से सॉरी 1044, 985 से 1044 के ये जो 50 साल हैं, ये 60 साल हैं, ये गोल्डन पीरियड है चोल डायनेस्टी के लिए। सबसे ताकतवर एम्पायर बन जाता है chol vansh. दक्षिण भारत का उत्तर उत्तर की तरफ भी हमले करता है और साथ ही में दक्षिण पूर्व एशिया में भी ये हमले करके अपना पावर साउथ ईस्ट एशिया में, आज के इंडोनेशिया, मलेशिया तक भी फैला देते हैं। तो देखिए, राज राजा चोल ने सबसे पहले चेरा नेवी को डिस्ट्रॉय कर दिया। इन्होंने कोल्लम पर हमला किया। कोल्लम अप्रॉक्सीमेटली यहाँ कहीं सिचुएटेड है, क्विलॉन उसका पुराना नाम है, डच वगैरह उसे क्विलॉन कहते थे। तो क्विलॉन पर हमला करके इन्होंने चेरास, जिनकी बहुत पावरफुल नेवी थी, उसे डिस्ट्रॉय किया। उसके बाद इन्होंने श्रीलंका पर हमला किया और श्रीलंका के उत्तरी हिस्से को अपने कंट्रोल में ले लिया। तो northern Sri Lanka came under the control of Cholas during the time of Raja Raja Chola, और इनके बेटे राजेंद्र चोल ने बाद में पूरा श्रीलंका अपने कंट्रोल में कर लिया था। ओके, उसके बाद मालदीव्स पर भी हमला किया और मालदीव्स जीत लिया। नेक्स्ट पांड्या राजा पर हमला करके मदुरई में पांड्यास की पावर पूरी तरह से खत्म कर दी, कंप्लीटली खत्म कर दिया पांड्यास को। लेकिन ऐसा नहीं है कि पांड्या वाइप आउट हो गए, पांड्या डायनेस्टी वाज देयर, लेकिन अब ये चोल के आगे हाथ झुकाते हैं, सर झुकाते हैं। ओके, बाद में आप क्या देखोगे, जब 200 साल बाद चोल कमजोर हो जाएंगे तो फिर से पांड्या पावर सामने आ जाएगी। तो ये सिलसिला दक्षिण भारत में एक डेढ़ हज़ार साल तक चलता रहा, कभी कोई पावरफुल है, कभी कोई कमज़ोर है। ठीक है, फिर उत्तर की दिशा में इन्होंने कर्नाटका के गंगा डायनेस्टी पर हमला किया और उन्हें हरा दिया। फिर चालुक्यज ऑफ वेंगी आंध्र प्रदेश में इन पर हमला किया और इन्हें हरा दिया। हर दिशा में इन्होंने अटैक्स किए और जीत हासिल करी। तो इनका साम्राज्य यहाँ पर उड़ीसा, मॉडर्न डे उड़ीसा तक पहुँच गया था। यहाँ वेंगीज को हराकर, गंगाज ऑफ कर्नाटका को हराकर, चेरा, पांड्या, इन सबको हराकर अल्टीमेटली ये ऑलमोस्ट पूरे दक्षिण भारत पर except the part of Maharashtra वहाँ पर अपना रूल स्थापित कर लेते हैं। चोला राजाओं ने बहुत बड़े बड़े मंदिर बनवाए, भव्य मंदिर बनवाए जो आज भी मौजूद हैं। आप अगर तंजावुर या तंजौर कभी जाएं दक्षिण भारत में तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा मंदिर देखने को मिलता है, बृहदेश्वरा मंदिर। तो सन 1010 में राज राजा चोल ने बृहदेश्वरा मंदिर बनवाया। ये अद्भुत कलाकारी का नमूना है, पत्थर से बना मंदिर है और इसके आर्किटेक्चर के अंदर बहुत सारे यूनिक पॉइंट्स हैं जिनको हम आर्ट एंड कल्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। अभी के लिए याद रखिए कि दक्षिण भारत के मंदिरों की स्टाइल में एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टाइल इन मंदिरों की है और these are few of the largest temples of South India that are built by Chola kings. Raja Raja Chola के शासनकाल में तीन फेमस तमिल पोएट्स अप्पार, संबंदार और सुंदरार ने मिलकर एक बहुत बड़ी किताब लिखी जिसके 11 हिस्से हैं, 11 वॉल्यूम्स हैं। इसका नाम है तिरुमुरई। तो तिरुमुरई इतनी इंपॉर्टेंट है लिटरेचर में कि इसे कई बार पांचवा वेद कहा जाता है। Fifth Veda is Tirumurai according to many historians because of its importance. फिर इनके समय में बहुत सारे लैंड सर्वे हुए, असेसमेंट हुए, पूरे अपने साम्राज्य की ज़मीन को इन्होंने नपवाया और फिर टैक्सेशन उसके अनुसार प्लान किया गया। तो देखो, लैंड सर्वे वाला काम वही राजा कर सकता है जो काफ़ी ताकतवर हो, ठीक है, जिसके समय काल में शांति हो। अगर कोई लड़ाई लड़ते लड़ते अपनी पूरी ज़िंदगी बिता दे तो फिर उसके पास ये सब करने का समय नहीं होता। तो राज राजा ने स्टेबलाइज कर दिया किंगडम को और अपने पूरे किंगडम को ऑर्गेनाइज किया into different units known as valanadus. तो वालनाडु क्या है? वालनाडु यूनिट्स हैं, जैसे कि स्टेट्स होते हैं वैसे इन्होंने वालनाडु बना दिए। तो वो नाडु शब्द जो है उसका मतलब ही एक यूनिट होता है। तो जैसे Tamil Nadu is the area of Tamil, ठीक है, तो Nadu is a small unit of territory. फिर उसके बाद 1014 में इनके बेटे राजेंद्र चोल गद्दी पर आते हैं। He is called as Rajendra one because बाद में चोल डायनेस्टी में बहुत सारे राज राजा, बहुत सारे राजेंद्र हो गए, क्योंकि जब कोई बहुत फेमस राजा हो जाता है तो फिर सब अपने बच्चों का नाम उसी के पीछे रखना चाहते हैं, तो इसीलिए he is Rajendra the first.
1014 टू 1044, अगेन 30 इयर्स का शासन। तो 30 साल 30 साल दोनों का राज रहता है और ये 60 इयर्स के टाइम में मैसिव एक्सपांशन देखने को मिलेगा। तो इन्होंने भी अपने पिताजी की तरह लड़ाइयाँ जारी रखी। इनफैक्ट जब इनके पिताजी बूढ़े हो गए थे तो 1010 और 12 के आसपास कई सारे जो आक्रमण थे वो राजेंद्र चोल ने ही लीड किए थे। तो अपने पिताजी की आर्मी को यही हेड किया करते थे when his father became very old. तो इन्होंने श्रीलंका की जो विजय है वो पूरी करी। इनके पिताजी ने आधा श्रीलंका जीत लिया था, इन्होंने जाकर पूरा श्रीलंका जीत लिया। So he captured the entire Sri Lanka Rajendra Chola. और कई चोल इंस्क्रिप्शंस आज भी श्रीलंका में पाए जाते हैं। इनफैक्ट श्रीलंका के नॉर्दर्न एरियाज में तमिल डायनेस्टीज या तमिल लोग क्यों रहते हैं, क्योंकि उस समय से ही तमिल कल्चर वहाँ पर एस्टैब्लिश हो गया था, तमिल लैंग्वेज और कई तमिल फॉलो अप एम्पायर्स वहाँ देखने को मिलते हैं। तो देखो चोल जब कमज़ोर हो गए ना तो वहाँ के जो नॉर्दर्न तमिलनाडु के जो तमिल किंगडम्स थे वो इंडिपेंडेंट हो गए। तो वो आगे चलता रहा सिलसिला 600-700 सालों तक। इसीलिए आज आप देख रहे हो कि वहाँ पर तमिल पॉपुलेशन है और अल्टीमेटली वो सिविल युद्ध, सिविल वॉर जो होता है between Tamils and Sinhala, it happened because of historical reasons. Okay, then 1022 इस समय पहली बार तमिलनाडु वाले क्षेत्र के किसी राजा ने उत्तर भारत पर डायरेक्ट हमला किया अपनी आर्मी लेकर। तो राजेंद्र चोल ने सीधा कलिंग से होते हुए आज के मॉडर्न डे वेस्ट बंगाल में पहुंचकर आक्रमण किया और पाल राजा को हरा दिया। तो उस समय बंगाल में जो पाल राजा थे उनको हरा दिया गया बाय राजेंद्र चोल, और इसीलिए इनको उपाधि दी गई गंगई कोंड चोल की। ठीक है, गंगई कोंड चोल का क्या मतलब है? वो जिसने गंगा नदी को जीत लिया। एक्चुअली वो गंगा नदी मतलब वो हुगली नदी को कहा जा रहा है, that is the distributary of Ganga which flows through modern day Calcutta, Kolkata. तो गंगा नदी तक अपनी आर्मीज को ले जाकर गंगा नदी वाले क्षेत्र के राजाओं को हराने वाले व्यक्ति को आदर के रूप में टाइटल दिया गया गंगई कोंड चोल। ठीक है, तो Gangaikonda Chola is the title of Rajendra Chola. और ये लड़ाई जीतने के बाद ये जब वापस आए तो इन्होंने एक नया कैपिटल बसाया तंजौर से कुछ ही किलोमीटर दूर, और इसे नाम दिया गंगई कोंड चोलपुरम। और गंगई कोंड चोलपुरम में भी बिल्कुल बृहदेश्वर मंदिर जैसा ही एक सिमिलर मंदिर यहाँ भी बना हुआ है। तो ये भी बहुत शानदार मंदिर है, कई सारे आपको यहाँ पर एग्जाम्पल्स टेम्पल बिल्डिंग के देखने को मिलेंगे। एक इन्होंने राजराजेश्वर मंदिर भी बनवाया तंजौर में। ये इसके अलावा बहुत सारे शिव और विष्णु भगवान के मंदिर राजेंद्र चोल के द्वारा बनवाए गए। अब चोल आर्मीज की एक बहुत बड़ी उपलब्धि ये थी कि इन्होंने दक्षिण पूर्व एशिया पर जीत हासिल करी। देखिए इसको ध्यान से समझना, दक्षिण पूर्व एशिया पर चोल एडमिनिस्ट्रेशन का डायरेक्ट रूल नहीं था, लेकिन इन्होंने यहाँ के कई राजाओं को हरा दिया, खास करके श्री विजयन किंग्स को, और उसके बाद से इनका यहाँ इनडायरेक्ट कंट्रोल हो गया था काफ़ी सालों तक। धीरे धीरे ये कंट्रोल कम हो गया क्योंकि जब चोल यहाँ पर कमज़ोर हुए तो अगेन यहाँ से इनका इन्फ्लुएंस खत्म हो जाता है। लेकिन ये काफ़ी इंटरेस्टिंग समय है भारत के इतिहास में, क्योंकि इतना ज़्यादा दूर तक इन्फ्लुएंस किसी इंडियन किंगडम का पहले नहीं रहा था। हज़ारों किलोमीटर दूर तक जाकर इन्होंने इस पूरे क्षेत्र में अपना एकाधिकार स्थापित कर दिया। कैसे? जो वहाँ के राजा थे, वहाँ की डायनेस्टीज थी, उनको हरा दिया और जो नए राजा बनाए गए वो इनके अधीन थे, वो इनके वसाल थे, इनके आगे हाथ जोड़ते थे, टैक्स वगैरह देते थे, राइट। तो इसीलिए कई बार कहा जाता है कि बे ऑफ बंगाल को cholas ने बना दिया अ चोला पॉन्ड, यानी कि इसे, इस समुद्र को, इस बड़े समुद्र को इन्होंने अपने घर का तालाब बना दिया। तो ये आपको इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किसी हिस्टोरियन ने लिखा था that the Cholas made the Bay of Bengal into the Chola pond because of their conquest, क्योंकि श्रीलंका, मालदीव से लेकर पूरा साउथ ईस्ट एशिया इनके अधीन था। और यहाँ पर right up to Bengal, Gangaikonda Chola याद करो, गंगा नदी तक पहुँच गए थे, तो पूरा ईस्टर्न कोस्ट इंडिया का इनके कंट्रोल में आ गया था। तो इसीलिए एक वास्ट टेरिटरी को ये कंट्रोल करते थे और इसीलिए बे ऑफ बंगाल को इन्होंने अपना घर का तालाब बना दिया था एक तरह से। अब साउथ ईस्ट एशिया में यहाँ पर जो किंगडम्स थे वो ज़्यादातर बुद्धिस्ट या हिंदू किंगडम्स थे, क्योंकि यहाँ पर फिफ्थ सिक्स्थ फोर्थ सेंचुरी में ही हिंदुइज्म आराम से पहुँच चुका था। तो ऐसा नहीं है कि चोल यहाँ पर हिंदुइज्म लेकर गए या बुद्धिज्म लेकर गए, ऑलरेडी इन एरियाज के अंदर बुद्धिज्म हिंदुइज्म पहुँच चुका था। यहाँ पर कई सारे जो किंगडम्स थे दे वर ऑलरेडी बुद्धिस्ट और Hindu kingdoms over there. Specially यहाँ पर बुद्धिस्ट थे, यहाँ पर आज का जो इंडोनेशिया मलेशिया है यहाँ पर हिंदू किंगडम्स थे। और पाल वंश के तो इनके साथ बहुत अच्छे ट्रेड और कल्चरल रिलेशंस भी थे। याद करो ताम्रलिप्ति पोर्ट के बारे में मैंने आपको पहले बताया भी था। इनफैक्ट दुनिया का जो सबसे बड़ा बुद्धिस्ट मंदिर और दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर जो है वो दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित है। तो सबसे बड़ा बुद्धिस्ट मंदिर है बोरोबुदूर, जो कि आज के जावा इंडोनेशिया में स्थित है। It was built between seven to nine century. और जो सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है उसका फोटो और इमेज वीडियो मैं आपको पहले ही दिखा चुका हूँ। क्या आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि उसका नाम क्या है? तो खमेर किंगडम ये कंबोडिया का काफ़ी इंपॉर्टेंट हिंदू किंगडम था। इसे कई बार चंपा या फिर इंग्लिश में सी ए एम पी ए भी लिखा जाता है, वो प्रोनाउंसिएशन चंपा ही होगा। तो चंपा नाम से ही खमेर नाम आता है आगे के समय में। तो ये वाले मंदिर आपको आज भी देखने को मिलेंगे। These are the present day ruins of many of the Hindu temples of Cambodia as well as Vietnam. तो ये कंबोडिया वियतनाम में यहाँ पर चंपा किंगडम था, यहाँ खमेर किंगडम भी था। तो इस क्षेत्र को आज कंबोडिया कहते हैं, ये वाले को वियतनाम कहते हैं। फिर उसके बाद सुमात्रा वाला जो रीजन है, this is Sumatra, ठीक है, ये जो बड़ा सा आइलैंड है ये सुमात्रा है। तो सुमात्रा वाले क्षेत्र में यहाँ पर श्री विजय एम्पायर हुआ करता था, श्री विजय या श्री विजया एम्पायर। और इसमें जो डायनेस्टी रूल करती थी वो थी शैलेंद्र डायनेस्टी। शैलेंद्र वंश या श्री विजयन एम्पायर एक बुद्धिस्ट धर्म को फॉलो करने वाला एम्पायर था। रूलिंग डायनेस्टी वाज बुद्धिस्ट, और ये बौद्ध धर्म को इतना फॉलो करते थे कि इन्होंने भारत में चोल डायनेस्टी के अधीन आने वाले नागपट्टनम में एक बुद्धिस्ट विहार भी बनाया था। तो इससे पता चलता है कि ये बुद्धिस्ट धर्म को कितना सीरियसली फॉलो करते थे। प्लस चोल डायनेस्टी के साथ इनके काफ़ी मधुर संबंध थे, अच्छे रिलेशंस थे। लेकिन क्या होता है कि यहाँ की लोकल पॉलिटिक्स कुछ अलग प्रकार से काम करती है। देखो, Sri Vijayan empire was a Buddhist empire, Khmer या चंपा एम्पायर जो था ये हिंदू रूलर्स यहाँ पर रूल करते थे। तो हुआ ये कि आपस में इनकी टकरार सी थी, एक वॉर सिचुएशन जैसी बन गई।
लोकल रीजन थे उसके, ये हमला, हमला करना चाहते थे यहाँ पे रूल करने वाली एक लोकल डायनेस्टी पे, which was again a Buddhist dynasty ruling over parts of present day Malaysia. तो इन्होंने मदद मांगी यहाँ श्री विजया से, तो श्री विजया ने इनकी मदद करने के लिए हाँ कर दिया, और खमेर ने मदद मांगी चोल राजाओं से, और चोल राजाओं ने उनकी मदद करने के लिए हामी भर दी। तो राज राजा के समय तो रिलेशंस अच्छे थे, लेकिन जब राजेंद्र चोल का शासन था उस समय ये वाली लड़ाई होती है इलेवेंथ सेंचुरी में, और तब कंबोडियन या खमेर एम्परर सूर्यवर्मन ने मदद मांगी राजेंद्र चोल से। ठीक है, हमला किस पे करना था? मलेशियन एरिया का आज का एक किंगडम था ताम्रलिंग, नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, आपसे कोई नहीं पूछेगा। हाँ, एक बहुत ही यूनिक चीज़ यहाँ पर देखी गई कि जो अलायंस बनती है उसमें एक तरफ थे दो हिंदू शैविज्म को फॉलो करने वाले एम्पायर्स, chol vansh और खमेर वंश, और दूसरी तरफ ताम्रलिंग और श्री विजय, ये दोनों महायान बुद्धिज्म को फॉलो करने वाले एम्पायर्स थे। ठीक है, तो इनके बीच में एक लड़ाई होती है जिसमें ये जीत जाते हैं, और इसके बाद से चोल डायनेस्टी का जो इन्फ्लुएंस है वो पूरे साउथ ईस्ट एशिया पे पहुंच जाता है, क्योंकि श्री विजया को इन्होंने हरा दिया। तो श्री विजया जो है ये बहुत ही बड़ा और इंपॉर्टेंट किंगडम था, लेकिन इसके अगेंस्ट चोल राजाओं ने अपनी आर्मी भेजी, नेवी भेजी, और ये बहुत बड़ा नेवल एक्सपेडिशन था जो 1025 में भेजा गया था, और Shailendra dynasty of Sri Vijaya empire was defeated. Rajendra the first की नेवी ने कडारम, केडा नाम की कई जगहों को कंट्रोल में ले लिया। मलय पेनिनसुला में ही आती हैं, this is the Malay peninsula by the way. तो इसीलिए इनको एक और नाम दिया गया कडारम कुंडन। तो जैसे गंगई कुंडन एक उपाधि थी, वैसे ही कडारम कुंडन भी इनको उपाधि दी गई, जिन्होंने केडा को कंट्रोल कर लिया है। तो ये आज के मलेशिया में आता है, राइट। तो इस प्रकार से chol vansh ने अपना influence Malayan peninsula, straits of Malacca पे स्थापित कर दिया और चाइना के रास्ते होने वाले व्यापार को पूरी तरह से ओपन कर दिया। क्योंकि देखो श्री विजयन एम्पायर जो है ये यहाँ पे टोल लिया करता था, इनको बहुत पैसा मिलता था यहाँ से, जितना भी व्यापार है वो श्री विजया के बीच में से जाता था, इंडिया और चाइना के बीच वाला। तो यहाँ पर ये अच्छा खासा टोल कलेक्ट कर लेते थे बीच में। तो अब ये टोल चोल राजाओं ने फ्री करवा दिया, क्योंकि इस पर किसका कंट्रोल आ गया, इनका कंट्रोल आ गया ना, या जो डायनेस्टीज लोकल यहाँ पर रूल कर रही हैं they are all under Chola influence. तो चोल राजाओं के सामने वो हाथ झुकाते हैं, टैक्स नहीं लेते, टैक्स देते हैं उल्टा। तो इसके कारण चोल इन्फ्लुएंस इलेवेंथ सेंचुरी में अपने चरम पर पहुंच चुका था। ग्यारहवीं सदी के मध्य में Chola influence was there in entire South East Asia, from Malaysia, Singapore, today's Indonesia, Java, Sumatra, इन सभी जगहों तक। तो चोल इन्वेजन के कारण श्री विजयन एम्पायर पूरी तरह से खत्म हो जाता है। इनफैक्ट शैलेंद्र डायनेस्टी के आखिरी रूलर को ये पकड़ लेते हैं, अरेस्ट कर लेते हैं। संग्राम विजय तुंग वर्मन इनका नाम था, कोई नहीं पूछने वाला, इंडोनेशिया के एग्जाम्स में शायद पूछते होंगे, आपसे नहीं पूछेंगे, बस नाम ध्यान में रखिए।
श्री विजयन एम्पायर की हार का चोल डायनेस्टी के अधीन आने वाले व्यापारियों को, मर्चेंट्स को बहुत फ़ायदा हुआ, क्योंकि चाइना के साथ व्यापार तेज़ी से बढ़ा और अब टैक्सेस भी कम हो गए। तो कई मर्चेंट एसोसिएशंस थे जैसे कि मणिक्रमण, अय्यावोल और ऐनूरुवार, इन सबको बहुत फ़ायदा होता है। अब इस तरह के मर्चेंट एसोसिएशंस डायरेक्टली यूपीएससी आजकल प्रीलिम्स में पूछ रहा है, तो इन्हें हाईलाइट कर लीजिएगा। तो अगले सौ सालों तक तमिल ट्रेडिंग कंपनीज जो हैं इन्होंने साउथ ईस्ट एशिया के ट्रेड को बहुत अच्छे से डोमिनेट किया। और जब तक अरब ट्रेडर्स यहाँ पर आना शुरू नहीं करते, थर्टीन सेंचुरी आते आते अरब ट्रेडर्स आ गए थे और फिर धीरे धीरे ये व्यापार उन्होंने टेक ओवर कर लिया, क्योंकि चोल डायनेस्टी अपने आप में कमज़ोर हो गई थी और अब उनके पास नेवल पावर नहीं था। ठीक है, तो सौ साल तक लगभग इलेवन फिफ्टी के आस आसपास तक चोल डायनेस्टी ठीक ठाक पावरफुल थी, तो चोल व्यापार को भी कंट्रोल करते थे। लेकिन बाद में अरब ट्रेडर्स ने आकर थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी में ये पूरे व्यापार को अपने कंट्रोल में ले लिया और धीरे धीरे यहाँ पर इस्लाम का स्प्रेड होता है और इंडोनेशिया में ये सारी लोकल हिंदू और बुद्धिस्ट डायनेस्टीज वाइप आउट हो जाती हैं and Islamic empires are set up. By the time eighteen nineteen century आती है तब तक यहाँ पर डच, ब्रिटिश ये सब आ जाते हैं और इनको अपनी कॉलोनी बना लेते हैं। Now coming to the administration of Chola dynasty, तो चोल एम्पायर को मंडलम्स में डिवाइड किया जाता था। मंडलम्स आर प्रोविंसेस। अब मंडलम के अंदर भी ज़मीन को और आगे भीतर डिवाइड किया जाता था, वालनाडु और नाडु। तो सबसे बड़ा हिस्सा है ज़मीन का मंडलम, उसके बाद है वालनाडु और फिर है नाडु। तो ये सीक्वेंस याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़ा यूनिट है ज़मीन का मंडलम, which is like a state और a province, then Valanadu and then Nadu. फिर गाँव के स्तर पर चोल साम्राज्य में बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन था। विलेज एडमिनिस्ट्रेशन इनका पूरे भारत में सबसे बेस्ट माना जाता है एंशिएंट मिडीवल टाइम पीरियड में। तो अगर आप इनका एडमिनिस्ट्रेशन देखेंगे तो यहाँ पर दो तरह की असेंबलीज हैं, दो तरह की सभाएं हैं। एक सभा है, एक तरह के गांव की सभा को कहा जाता है उर, that is the general assembly of the village. तो जिन गाँवों में नॉर्मली ज़मीन सभी कास्ट के पास है उन्हें वहाँ पर उन गाँवों में असेंबली को उर कहा जाता है। कुछ गांव ऐसे थे जहाँ पर ज़मीन केवल ब्राह्मण कास्ट के लोगों के पास थी, तो वहाँ पर जो सभा है उसे महासभा या केवल सभा भी कहा जाता था और ऐसे गाँवों को कहा जाता था अग्रहार। तो अग्रहार गांव जो है इनमें रेंट नहीं होता था, दे वर रेंट फ्री। तो ये जो ब्राह्मण विलेजेस थे जिनमें ज़मीन ज़्यादातर ब्राह्मणों के पास है, दे वर रेंट फ्री, और इनमें जो सभा है उसको सभा या महासभा कहा जा रहा है। और उर का मतलब है जनरल असेंबली ऐसे गाँव में जहाँ पर ज़मीन सभी लोगों के पास में डिवाइडेड है। ठीक है, तो उर और सभा दो तरह की यहाँ पर असेंबलीज हैं। तो ये जो महासभा है, ठीक है, महासभा या सभा, इसके पास ये पावर है कि वो नई ज़मीन को सेटल कर सकती है और किसको ओनरशिप देनी है ये भी तय किया जा सकता है। महासभा लोन्स ले सकती है किसी बैंक या इस तरह के जो इंस्टीट्यूशंस होते थे, बैंक तो नहीं होते थे पर जैसे व्यापारियों के एसोसिएशन से उनसे लोन लिया जा सकता है और टैक्सेस भी लगाए जा सकते हैं गाँव के लोगों पर।
Affairs of the village were managed by an executive committee. तो गांव के अंदर डे टू डे काम को देखने के लिए महासभा के अंदर एक छोटी कमेटी बना दी जाती थी जो एक एग्जीक्यूटिव के रूप में काम करेगी, वो डे टू डे काम देखेगी। एग्जीक्यूटिव कमेटी के अंदर पढ़े लिखे लोग जिनके पास प्रॉपर्टी है केवल वो आ सकते थे और इनका इलेक्शन होता था। तो या तो इलेक्शन या रोटेशन, दो तरीकों से एग्जीक्यूटिव कमेटी बनती थी। तो आज के समय में पैरेलल आप देख सकते हैं जैसे सरपंच, तो sarpanch is like an executive, political executive होता है, राइट। तो उसका भी चुनाव होता है, यहाँ पर भी चुनाव होता था और हर तीन साल में इनका रिटायरमेंट हो जाता था। तो रोटेशन के अनुसार ये काम चलता रहता था। एजुकेटेड एंड प्रॉपर्टी ओनिंग होना ज़रूरी है। लिटरेचर की बात करें तो ट्वेल्थ सेंचुरी पोएट कंबार, जिन्होंने रामायण को तमिल में लिखा है, वो एक चोल वंश के राजा के दरबार में रहते थे, not Rajendra Chola but, uh, later Chola, uh, king. तो इन्होंने जो रामायण लिखी है उसे कंबन रामायण या कंबर रामायण भी कहा जाता है, ठीक है। तो राम अवतारम नाम है उसका तमिल में। तो this is the Tamil version of Ramayana, ठीक है। तो कंबन की जो टाइम पीरियड है उसको golden age of Tamil literature भी कहते हैं। ऑलराइट, नाउ थर्टीन सेंचुरी आते आते, यानी कि साल 1230-40 तक आते आते चोल डायनेस्टी काफ़ी कमज़ोर हो गई थी और थर्टीन सेंचुरी के अंत तक चोल पावर पूरी तरह से समाप्त हो जाता है, क्योंकि इन्हीं के फ्यूडेटरीज इनको कमज़ोर कर देते हैं। तो चोल सेंट्रल पावर धीरे धीरे कमज़ोर होता जाता है दो सौ ढाई सौ साल बाद, राजेंद्र चोल के लगभग 200 साल बाद, और अब उनकी जगह उत्तर में यहाँ आंध्र प्रदेश वाले एरिया में काकतीयाज आ जाते हैं, फिर कर्नाटका में होयसला वंश आ जाता है और देवगिरी के यादव इन्हें चैलेंज करना शुरू करते हैं, और जो पांड्या डायनेस्टी थी वो भी फिर से पावरफुल हो जाती है। तो पांड्या और चेराज भी अपना पावर फिर से इंक्रीज कर देते हैं। तो इस प्रकार से चोल पावर धीरे धीरे कम होता जाता है। और जो होयसला डायनेस्टी है, इसको हम आगे भी नाम इसका आएगा, जिक्र आएगा, तो अभी ध्यान रखो। इसका कैपिटल था द्वार समुद्र, जो आज के समय में कर्नाटका में आता है, समवेयर here near Bengaluru. तो ये, अ, होयसला डायनेस्टी का कैपिटल था। और यहाँ पर हालेबीडे नाम की जगह पर इन्होंने बहुत सारे मंदिर बनवाए, जिनमें से सबसे प्रमुख है Hoysaleswara temple. Art and culture में हम पढ़ेंगे कि इसका जो पैटर्न है वो काफ़ी अलग है, एक स्टार शेप का इसका, अ, मतलब डिज़ाइन है, जो आपको मैं समझाऊंगा आर्ट एंड कल्चर में। तो वो होयसलेश्वर मंदिर का है हालेबीड में। इन्हीं डायनेस्टी के अंदर, होयसल डायनेस्टी के अंदर कन्नड़ पोएट्स पंपा, पोन्ना और रन्ना ये बहुत फेमस थे। These are the most famous poets of Kannada language. फिर ननिया नाम के एक तेलुगु राइटर ने तेलुगु महाभारत लिखी, ठीक है। ये थे एक चालुक्यन राजा के दरबार में और इन्होंने लिखनी शुरू करी थी तेलुगु महाभारत, लेकिन उसे पूरा किया था तिकन्ना ने। तो ये सारे नाम इंपॉर्टेंट हैं, डायरेक्टली प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं। इसी समय में पांड्य जो हैं वो अब मदुराई में फिर से पावर में आ चुके हैं और धीरे-धीरे चोल को ख़त्म करके पांड्य वापस पावरफुल हो जाते हैं। और अल्टीमेटली सल्तनत से जब इनका टकराव होता है दिल्ली सल्तनत से, तब यहाँ पर दक्षिण में पांड्य का साम्राज्य था, ठीक है। तो Pandya dynasty comes back to the power.
और इधर जो चालुक्यज हैं कल्याणी के, वो अपनी मंदिर बनाने की गतिविधियों को चालू रखते हैं। तो इसी के साथ ये lecture करते हैं समाप्त। आगे की क्लासेस जो हैं उनमें आपको मैं कंटिन्यू करूंगा गजनी और घोरी के इन्वेजन्स और उसके बाद दिल्ली सल्तनत की स्थापना से। पीडीएफ आप इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे सभी कोर्सेज ईएमआई पर अवेलेबल हैं। Via this link, you can link below in the description, you can check out the EMI options as well. हमारी फ्री टेस्ट सीरीज़ है, इनका फ़ायदा ज़रूर उठाइए। कोई भी टेस्ट सीरीज़ को आपको अनलॉक करना है तो महिपाल कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। medieval history की जो प्रैक्टिस टेस्ट सीरीज़ है इसको हर ट्यूसडे को छः बजे ज़रूर करिए। Thank you very much, have a great day.